आज हम 1 जनवरी 2020 को भीमा कोरेगांव के पराक्रम का, शौर्य का, बहादुरी का जश्न मना रहे हैं। इस दिन 1818 में 1 जनवरी को पूना के पास भीमा कोरेगांव, जहाँ से भीमा नदी बहती है, उस नदी के किनारे पेशवा के कम अधिक तीस हज़ार सैनिक, जिसमें पाँच हज़ार घुड़सवार थे और बाकी कई सैनिक थे, और दूसरी तरफ अंग्रेज की सेना के, बॉम्बे सेना के, बॉम्बे बटालियन के, जिसे हम बाद में महार बटालियन भी कहने लगे, सिद्धनाक महार नाम का बहादुर पराक्रमी सेनापति था, जिसने टॉड नाम के अंग्रेज कैप्टन के साथ पेशवा के तीस हज़ार सेना का मुकाबला किया और एक दिन और एक रात उतनी बड़ी सेना को रोके रखा और तीसरे दिन उसका धज्जियाँ उड़ाया दिया, उड़ा दिया। इस पराक्रम को स्मारक के रूप में अंग्रेजों ने भीमा कोरेगांव में बदल दिया और वहाँ उन्होंने एक शौर्य स्मारक बनाया, जहाँ 500 महारों ने जो बहादुरी दिखाई, जो पराक्रम दिखाया, जो विजय हासिल की, उसको मनाने के लिए, उसको अमर करने के लिए उन्होंने एक स्तंभ बनाया जिसे विजय स्तंभ कहा जाता है। और वहाँ जिन महार सैनिकों को शहीद होना पड़ा उनके नाम लिखे हैं। इस लड़ाई में मराठा भाई थे, क्रिश्चियन भाई थे और मुस्लिम भाई भी थे, हिंदू भाई भी थे और दलित भाई भी थे महार बटालियन के नाम से। और वो विजय हासिल इस तरह हुई कि दुनिया में इस मिसाल का, इस बहादुरी का, इस कामयाबी का, इस विजय का कोई सानी नहीं मिलता।
और ये बात जब बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर को पता चली तो उन्नीस सौ सत्ताईस में बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने एक जनवरी को भीमा कोरेगांव के सैनिकों को आदरांजलि व्यक्त करने के लिए, उनके बहादुरी का सम्मान करने के लिए वहाँ उस जगह को, उस स्मारक को भेंट दी। और वहाँ जो भेंट दी गई उसकी तस्वीर सारे भारत में फैली हुई है, सारे लोगों के पास पहुँच गई है। बाबा साहब ने पहले जनवरी को 1927 में भेंट दी और उसके बाद वो हर साल उस स्मारक का दर्शन करने के लिए जाया करते थे और उनके कारण, उनकी भेंट के कारण, उनके यात्रा के कारण, विजय यात्रा के कारण हर साल बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के अनुयायी, बाबा साहेब डॉक्टर आम्बेडकर के भीम सैनिक वहाँ जाकर श्रद्धांजलि अर्पण करने लगे, आदरांजलि अर्पण करने लगे और वो एक बहुत ही बड़ा प्रेरणा स्रोत बना, प्रेरणा केंद्र बना कि जिसने बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर को अन्याय अत्याचार के खिलाफ लड़ा लड़ने की ताकत दी। और एक ज़माना ऐसा आया उन्हीं दिनों में कि बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने 25 दिसंबर को क्रिसमस के दिन महाड़ में पानी का सत्याग्रह किया, पानी को छुआ और मनुस्मृति को वहाँ सहस्त्रबुद्धे और एक गोसाई के उपस्थिति में मनुस्मृति को अंगार लगा दी कि जिस ग्रंथ ने शूद्रों को मानवाधिकार से वंचित कर दिया था, उनके जीवन को एक प्राणी का, जानवर का जीवन बना दिया था, जानवर से भी बदतर बना दिया था। जिस तालाब में कुत्ते बिल्ली पानी पी सकते थे, परंतु आदमी पानी नहीं पी सकता था। बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने वहाँ जाकर सत्याग्रह किया और यहाँ तक के पहले सत्याग्रह में उन्होंने गांधी जी की तस्वीर भी लगाई और वो लड़ाई बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने बाद में कोर्ट में जीती। तो ये जो इतिहास है, ये सारे दलित, शोषित, पीड़ित, सर्वहारा समाज को ताकत देता है, हिम्मत देता है, बहादुरी के लिए शाबाश की देता है और बहादुरी करने के लिए, अन्याय अत्याचार के खिलाफ लड़ने के लिए, कुर्बानी देने के लिए तैयार करता है। ऐसा ये पवित्र दिन है, विजयोत्सव है। और मैं मानता हूँ कि सिद्धनाक महार के नेतृत्व में जिन 500 महार लोगों के साथ साथ दूसरे भी लोगों ने वहाँ विजय विजय हासिल की, मैं भारत के इतिहास का, दलितों का, शोषितों का, पीड़ितों का पहला मैं स्वतंत्रता संग्राम कहता हूँ। और वो संग्राम सैनिकों के कारण, वो संग्राम सैनिकों के कार्बन अपने कुर्बानी के कारण आने वाली पीढ़ियाँ अपनी जान निछावर करने के लिए मार बटालियन में शामिल हुई। और एक समय ऐसा आया कि जब वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ तो कुछ लोगों ने कहा कि अंग्रेज़ों को हमने साथ देना चाहिए। आज जो देशभक्ति की बात करते हैं, देशभक्ति सिखाने की बात करते हैं, उन लोगों ने कहा कि अंग्रेज़ों को हमने साथ देनी चाहिए ताकि अगर अंग्रेज़ अपने हिटलर को साथ देना चाहिए, हिटलर के साथ देने के लिए उन्होंने आर्य वंश की श्रेष्ठता को कबूल किया था। वो भी आर्य की विशेषता चाहता था, वो भी आर्य को रक्त को शुद्ध रक्त कहता था और बाकी सारे लोगों के रक्त को अशुद्ध कहता था। और भारत में भी एक ऐसी जमात थी, साढ़े तीन परसेंट लोगों के विचारों की लोग प्रतिनिधित्व करने वाली जमात थी कि जिन्होंने हिटलर को अपना हीरो माना था, हिटलर के माइन काप को अपना पवित्र ग्रंथ माना था। और मुसोलिनी और हिटलर की तरह भारत में भी डेमोक्रेसी नहीं, लेकिन हुकुमशाही डिक्टेटरशिप की उन्होंने बुनियाद रखने की कोशिश की थी। और तब बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने कहा कि महार बटालियन के तरुणों ने, महारों ने, महार जवानों ने मिलिट्री में शामिल होना चाहिए महार बटालियन बनाने के लिए, रिवाइव करने के लिए। बाबा साहब ने अंग्रेज सरकार को मजबूर किया, महार बटालियन बनी और महार बटालियन को बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने तरुणों को, तमाम तरुणों को कहा कि आप महार बटालियन ज्वाइन कीजिए। और हिटलर जो डेमोक्रेसी नहीं मानता, जो रक्त शुद्धि के नाम पर जू लोगों का कत्ल गारत कर रहा है, लाखों जू लोगों को गैस चैम्बर में मार रहा है, लोकशाही का खात्मा कर रहा है, इंसानियत की इंसानियत की तबाही कर रहा है, तो उसके खिलाफ लड़ना चाहिए। और बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के महार सैनिक, महार बटालियन के नेतृत्व में हिटलर के खिलाफ लड़े और इतिहास गवाह है कि हिटलर हार गया और बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के कहने के मुताबिक भारत की नहीं दुनिया की डेमोक्रेसी, लोकशाही, जमहूरियत बच गई।
और ये जो प्रेरणा मिली बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर को हिटलर के खिलाफ लड़ने की, वो प्रेरणा उन्हें बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर को ये भीमा कोरेगांव के स्मारक से मिली थी। यहाँ जो सिद्धनाथ महार ने पराक्रम किया था, भारत के दलितों का, शोषितों का, पीड़ितों का पहला विजय संग्राम जीता था। पहली बार कहा था श्रीमंत पेशवा को कि श्रीमंत, हम आज तक आपके लिए कुर्बान होते रहे, आपकी लड़ाइयाँ जीत के देते रहे, आपकी जान बचाते रहे, आपके प्राण बचाते रहे, आपका राज बताते रहे, बचाते रहे। अब की बार भी ऐसा मौका आया है कि अगर हमने ये लड़ाई आपको जीत के दी, विजय में परिवर्तित कर दिया, तो आप हमें क्या सिला देंगे, क्या हमें इनाम देंगे, क्या हमारे लोगों को अछूत के नाम से उनके थूकने का ज़मीन पे उनको अधिकार नहीं है, इसलिए उन्होंने उनके गले में एक बर्तन बांध दिया मिट्टी का थूकने के लिए, ताकि वो सड़क पे ना थूके और उस पर से चलने वाले ब्राह्मण आदमी के पांव ना पड़े और वो अपित अपवित्र न हो जाए। इसलिए आपने, आपके श्वेश पेशवा सरकार ने उनके गले में मिट्टी का बर्तन बांध दिया। अगर वो सड़क पे चलता है तो 12 बजे के पहले और 12 बजे के बाद कभी नहीं चलेगा, क्योंकि अगर वो 12 बजे के बाद चलेगा तो उसकी छांव जो है वो आगे से पीछे से आने वाले ब्राह्मण के शरीर पे पड़ेगी और ब्राह्मण अपवित्र हो जाएगा, उसको दो बार नहाना पड़ेगा। और इसलिए उसके कमर को आपने एक झाड़ू बांध दिया था ताकि उसके नक्शे कदम जो है, उसके पाँव जो, पाँव के जो चिन्ह हैं, निशान है, वो मिटा दिए जाएं। और बात आपने और ये की थी कि कोई अछूत आ रहा है, ये आने वाले साढ़े तीन टक्के वाले ब्राह्मण आदमी को पता चले, और इसलिए उन्होंने उसके हाथ में एक लकड़ी दे दी और लकड़ी को घुंघरू बांध दिया और हाथ में काला धागा भी बांध दिया, पाँव में भी धागा बांध दिया, ताकि उसको देखकर और घुंघरू की आवाज़ सुनकर <coughs> वो उससे दूर खड़ा हो जाए, उसको अपने नज़दीक ना आने दे। ये जो राजाचक अन्यायकारक मानवाधिकार के, आदमी के अधिकार के हनन करने वाले नियम आपके पेशवाई में लगे हैं, उसका आप क्या निषेध करेंगे? उसको बंदी डालेंगे, उसको बंद करेंगे?
तो पेशवा ने कहा, श्रीमंत पेशवा ने कहा, श्रीमंत कहते थे उनको, पेशवा ने कहा, आप इस गलत फहमी में मत रहना। अगर आपने ये लड़ाई हमको जीत दी, अगर आपके बलबूते पे हमने लड़ाई जीती, तो आपके ये कड़े नियम आपके लिए जो पालन करने पड़ते हैं, हमने आप पे लगा रखे हैं, उसको हम हटाएंगे नहीं। इससे भी बदतर हालात में आपको गुजरना होगा, आपको इस बदतर हालात से भी आगे गुजरना होगा और उसे बर्दाश्त करना होगा। तब श्रीमंत ने कहा कि श्रीमंत, ये अपनी आखिरी मुलाकात है, आज ये बात तय हो गई है कि आज हम आपके साथ नहीं रहेंगे, आज हम आपके साथ नहीं रहेंगे और अब जो लड़ाई होगी वो आपके खिलाफ लड़ाई होगी, अंग्रेज के खिलाफ लड़ाई नहीं होगी। हम पेशवाई का नाश करने के लिए लड़ेंगे। और इतिहास गवाह है, ये भीमा कोरेगांव पे आने वाले लड़ने वाले महार सैनिक बहुत दूर से चल कर आए थे, पानी भी नहीं मिला था पीने के लिए, खाने के लिए रोटी भी नहीं मिली थी, और रात भर चल के आए और वहाँ भीमा नदी के किनारे पे उन्होंने केवल पानी पिया। और पानी पीने के बाद पेशवा की तीस हजार सेना का मुकाबला किया। और जिनका जो कैप्टन था टॉड, उसने कहा कि हम नहीं लड़ेंगे, हम विड्रॉ हो जाएंगे। तब ये सिद्धनाक नाम का महार जो सेनापति था, प्रमुख था, उसने कहा कि हटने की बात मत करना, हटने की बात बिल्कुल मत करना, रिट्रीट की बात बिल्कुल मत करना, हम आखिरी गोली तक और आखिरी आखिरी आदमी तक, आदमी आखिरी भीम सैनिक तक हम लड़ते रहेंगे, डटे रहेंगे। और तब टॉड को अपना निर्णय बदलना पड़ा और बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर का ये सिद्धनाक सिपाही, इसने जय जय जयकार किया और जय जयकार करने के बाद एक एक सिपाही ने पचास पचास लोगों का मुकाबला किया। और इतिहास गवाह है, ओगले नाम का, गोखले नाम का उनका सेनापति था, उसका बेटा जब मारा गया तो उसने अपने बेटे का सिर अपने गोद में ले लिया और रोने लगा। और जब उसको रोते हुए देखा पेशवा की सैनिकों ने, तो उनकी हिम्मत टूट गई और वो भागने लग गए और ये महार सैनिक उनका पीछा करते रहे। और वहाँ विजयश्री जिसे कहते हैं, कामयाबी की माला जिसे कहते हैं, वो महार सिद्धनाक सिपाही सिद्धनाक महार के गले में पड़ी।
और ये इतिहास ये इतिहास ने पेशवाई को ख़त्म कर दिया। जो पेशवा का आदमी था वहाँ, उसको यूनियन जैक ऊपर चढ़ाने के लिए पेशवा का झंडा नीचे उतारना पड़ा और यूनियन जैक लगाया। और वहाँ जिस तरह से अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेज के खिलाफ लड़ने वाली लड़ाई को पहला कोई उसे बंड कहते हैं, मुटिनी कहते हैं और कोई उसको स्वतंत्रता का संग्राम कहते हैं, हम वो अठारह सौ सत्तावन के पहले 1818 में पहली जनवरी को महार बटालियन ने, महार लोगों ने, महार सैनिकों ने जो पेशवाई का खात्मा किया, उसको हम हम दलितों के, शोषितों के, पीड़ितों के अछूत कहलाने वाले लोगों का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। ये रहा इतिहास, ये रहा भारतीय दलितों के, शोषितों के आज़ादी का इतिहास, पहला इतिहास। और बाद में हम देखते हैं कि वो बातें ख़त्म नहीं हुई, बातें बढ़ती गई और बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर का उदय हुआ। 1920 से लेकर बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने बहिष्कृत भारत की स्थापना की, बहिष्कृत हितकारिणी की स्थापना की और उन्हें ये नारा दिया कि हमें आज़ादी के लिए लड़ना है। उन्होंने कहा कि पहले गुलाम को कहो कि तुम गुलाम हो, इस बात का एहसास करो तो वो फिर बगावत करेगा, बगावत पे आ, आ, उतारा उतारू हो जाएगा। ये बात कहने के लिए बाबा साहब ने फिर वहाँ भीमा कोरेगांव पे एक तारीख को, जनवरी को जाकर बार बार उस स्मरण को, वही उनके पराक्रम को याद दिलाया लोगों को और उनके दिलो दिमाग में, उनके खून में पराक्रम करने की, गुलामगिरी के खिलाफ लड़ने की उनके रग रग में भावना भर दी, जिसका प्रत्यय आज भी हमें आता है। ये बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर का समाज अनि अन्याय अत्याचार के खिलाफ लड़ता रहा। ये बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर की बटालियन देशभक्ति का नारा लगाते हुए, बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर का जय जयकार करते हुए कश्मीर के वादियों में लड़ी, चाइना के बॉर्डर पे लड़ी, गोवा में लड़ी, पाकिस्तान के बॉर्डर पे लड़ी, बांग्लादेश में लड़ी, यहाँ तक कि कोई बटालियन बगावत पे उतारू हो गई तो मुमरा में वो बगावत करने वाली बटालियन को रोकने की हिम्मत केवल महार बटालियन ने दिखाई। ऐसे ये बटालियन आज तरस रही है अपने हकों के लिए, उनके अधिकारों के लिए लड़ रही है। बौद्ध होने के बाद भी उनके मंदिर, उनकी तीर्थ क्षेत्र, उनके हकों की जगह उनके कब्जे में नहीं है। बुद्ध गया के मंदिर के आज़ादी के लिए लड़ रही है, बच्चों के स्कॉलरशिप के अधिकार के लिए लड़ रही है, आरक्षण के अधिकार के लिए लड़ रही है, और तो और वो सर्विसेज में जाने के लिए लड़ रही है। आज भी जुडिशियरी में उनको रिजर्वेशन नहीं है, उनको जुडिशियरी से न्याय नहीं मिलता। आज भी रोहित वेमुला को आत्महत्या करनी पड़ी, नजीब को जेएनयू से उठाकर किडनैप कर दिया गया, उनकी माँ के आंसू रुके नहीं हैं, आज तक के नजीब का पता लगा नहीं है। कन्हैया ने पाकिस्तान का जय, पाकिस्तान का जिंदाबाद का नारा नहीं लगाया, फिर भी उसे एक महीने के लिए जेल में डाल दिया गया। आज एनआरसी के नाम पे सारे भारत में एक भयंकर ऐसा तूफान उठ रहा है और सब तरफ पूरी ताकत के साथ लोग उन जो चाह रहे हैं उस कानून को विरोध कर रहे हैं। लेकिन जहाँ जहाँ भी उनकी सरकार है, उन सरकारों के स्टेट में दंगल हो रही है, वहाँ खून खराबा हो रहा है, रक्तपात हो रहा है। परंतु जिन प्रांतों में उनके अधिकार नहीं है, जिन प्रांतों में उनकी सरकार नहीं है, वहाँ किसी को चोट भी नहीं आ रही है। उन्होंने जेएनयू पे तीन बार लाठीचार्ज किया, अलीगढ़ में लाठीचार्ज किया, दिल्ली के यूनिवर्सिटी में लाठीचार्ज किया और जाधवपुर में भी लाठीचार्ज किया, परंतु बीएचयू में उन्होंने कोई लाठीचार्ज नहीं किया। यहाँ तक के कि दिलो दिमाग में लोगों के ये हिंदू मुस्लिम की भावना, जातीयता की भावना, आरक्षण के विरोध में भावना जगाने का पाँच छः साल से बड़े ताकत के साथ कार्यक्रम सरकार कर रही है। ऐसे हालात में सब लोग परेशान हैं, माइनॉरिटी के लोग डर रहे हैं, उनको लग रहा है कि शायद हमें ये एनआरसी के नाम से ये भारत का नागरिकत्व छीन लेंगे। वो दहशतगर्द हो गए, आरक्षण हमारा छीन लेंगे।
ये समझ के, क्योंकि उन्होंने टेन परसेंट लग आरक्षण उच्च वर्णीय लोगों को दे दिया, सवर्ण लोगों को दे दिया, गुज्जर को दे दिया, जाटों को दे दिया, यहाँ तक कि मराठा भाइयों को भी दे दिया। जबकि भारत का संविधान इस बात की इजाज़त नहीं देता कि आर्थिक आधार पे रिजर्वेशन दिया जाए। उन्होंने केवल जिन लोगों को जाति और धर्म के नाम से अछूत रखा गया था, पिछड़ा रखा गया था, मानवता के हकों से उन्हें वंचित किया गया था, उन लोगों के लिए रिजर्वेशन की बात कही थी। और इसमें समर्थन गांधी जी का था, पंडित नेहरू का था, सरदार वल्लभ भाई पटेल का था, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का, और जितने भी हिंदू भाई वहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में थे, घटना संविधान बनाने के काम में थे, उन तमाम भाइयों का इन बातों के लिए संरक्षण था और समर्थन भी था। दूसरी बात बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर ने भारत के संविधान की में की थी कि धारा चौदह से लेकर उन्होंने जो शुरुआत की तो आगे की जितनी भी महत्वपूर्ण धाराएँ थी उसमें उन्होंने कहा जाति धर्म के नाम पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। जाति धर्म के नाम पे किसी के धर्म पे हम अपना धर्म लाद नहीं पाएँगे। हर एक को अपने धर्म के मुताबिक जीने का, अपने धर्म का आचरण करने का अधिकार होगा। एक धर्म दूसरे धर्म में एनक्रोचमेंट नहीं करेगा। और ये तमाम बातें होने के बावजूद भी आज हम देख रहे हैं, बाबा साहब ने कहा था कि भारत में जो जन्मा है वो भारत का बेटा है, भारत का सैनिक है, भारत का सुपुत्र है, भारत का नागरिक है। परंतु अब इन्होंने एक कोशिश जारी की है कि धर्म के नाम पे वो नागरिक नागरिकता देंगे। कहते हैं पाकिस्तान पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, केवल ये तीन देशों से जो लोग पीड़ित होके आएँगे, प्रताड़ित होके आएँगे, उन हिंदुओं को हम, उन बौद्धों को हम, उन सिखों को हम हम प्रोटेक्शन देंगे, लेकिन मुसलमानों को नहीं देंगे। जबकि भारत का मुसलमान ये सात सौ सालों से बारह ईस्वी से, ईस्वी बारहवीं से, बारहवीं शताब्दी से भारत में रह रहा है, सम्मान के साथ रह रहा है। यहाँ का राष्ट्रपति, दो तीन राष्ट्रपति भी बने, कमाल जी लेकर अहमद जी साहब तक। इस देश के बहुत सारे मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एजुकेशन मिनिस्टर बने और शेख अब्दुल्ला के बेटे हाँ फारूक अब्दुल्ला, उनके उमर अब्दुल्ला लोग भी वहाँ मिनिस्टर बने। यहाँ तक कि इन्होंने कश्मीर में मुफ्ती ये एक महिला के साथ उन्होंने राज किया, तीन चार, तीन, साढ़े तीन साल तक के राज किया और आज उन्होंने धारा 300 लगाकर उनकी मुश्किल कर दी, उनको आज भी जेलों में रखा गया है। यही बात वो अभी ये एनआरसी के नाम से करना चाहते हैं कि उससे उन लोगों को हम हटा सके, उनको बाहर भेज दिया, भेज दे घुसखोर कह के। ये बात वो चल रही है उनके दिलो दिमाग में। तो बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के संविधान का ये खुलेआम उल्लंघन हो रहा है। आरक्षण दलितों का खत्म करने की बात हो रही है। आर्थिक आधार पर उनको आरक्षण देकर एससी एसटी के आरक्षण को कम किया जा रहा है। 50 परसेंट रिजर्वेशन पहले ही उनके लिए रिजर्व है। आज सर्विसेज में हम देखते हैं एक विशिष्ट जाति के लोग 90 परसेंट के ऊपर हर पोस्ट पे है। क्लास वन, क्लास टू में हर ठिकान, हर जगह वो बहुत बड़े पैमाने पे है। जजेस में तो कोई पूछना ही नहीं है। कोई दलित, शोषित, पीड़ित और माइनॉरिटी के आदमी का मुश्किल से वहाँ एंट्री होती है और उनके लिए कोई जगह नहीं बचती। एक जस्ट, एक जस्टिस को तो उन्होंने जेल में डाल दिया था। मनोहरन नाम के एक जस्टिस को जब सुप्रीम कोर्ट में जाने का मौका आया तो उसके खिलाफ कोई झंझट निर्माण की और उसको भी वहाँ से जाने को रोका। ये बात अलग है कि महाराष्ट्र से दादा साहेब गवई के सुपुत्र, कमलताई के सुपुत्र, ये भूषण गवई सुप्रीम कोर्ट में बम्बई हाई कोर्ट से पहुँचे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि उनकी तरह बाकी भी लोग हाई कोर्टों में, डिस्ट्रिक्ट कोर्टों में भी इन लोगों को भेजा जाए, परंतु ये बातें नहीं हो रही है। भीमा कोरेगांव में पिछले दो साल पहले जब दो सौ साल पूरे हो गए थे, लाखों की तादाद में लोग वहां पहुंचे। हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन भाई भी एल्गार के नाम से वामनराव मेश्राम के बामसेफ के द्वारा वहां पहुंचे। एल्गार के नाम से पूना में सीना, पूना के शनिवार वाड़े के सामने जहां Kolse Patil justice, PB Sawant justice और सारे बहुत सारे लोग बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के नवासे अलग अलग पार्टियों के लोग वहाँ इकट्ठा हुए। भीमा कोरेगांव का विषय उनका विषय नहीं था, समता का विषय था। तब भी उनको एल्गार का नाम देकर उनको माओवादी ठहराकर उनको जेल में डाल दिया गया, जेल में ठूस दिया गया। शहर में जो इंटेलेक्चुअल आदमी हकों की बात करेगा, मानवता की बात करेगा, उसे शहरी नक्सलाइट कहते हैं। और जो दलित न समता की बात करेगा, समान अधिकारी का बात करेगा, उसे पूरा नक्सलाइट कह देते हैं और उनको जेल में डाल देते हैं। हम बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर की कसम खा के कहते हैं कि हम लोग बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के लोग हैं। भीमा कोरेगांव में अपनी जान निछावर करके पेशवाई को ख़त्म करने वाले लोग हैं। हम दावे के साथ कहते हैं कि उन लोगों को हमें देशभक्ति सिखाने का अधिकार नहीं है। किसी नाम बदलने वाले कुलकर्णी को, किसी नाम बदलने वाले मनोहर को, संभाजी का नाम लेने वाले किसी साढ़े तीन परसेंट के आदमी को, जो जीवन भर शिवाजी महाराज के नाम पे मराठा समाज के तरुणों में जो है जहर भरने का कोम का काम करता है, दलितों के खिलाफ रिजर्वेशन को नष्ट करने की बात करता है, वो आदमी के कहने पे वहाँ हमारे लोग लाखों की तादाद में बड़े शांति से गए थे। उनके वाहन जला दिए गए, उनकी बसें जला दी गई, उन पे पत्थर फेंके गए, उनकी लाइब्रेरी <coughs> जो किताब बेचने वाले स्टॉल थे वहाँ जहरी सांप छोड़े गए और एक तरफा दंगल की गई, पत्थर बरसाए गए, घरों के दुकानों के दरवाजे बंद कर दिए गए और पहले मंजिल पे फेंक कर ले जाकर बड़े-बड़े पत्थर जमा करके लोगों पे बरसाए गए। एक तरफा दंगल हुई, लेकिन जो लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागे, जिनके साथ बूढ़े थे, बच्चे थे, उन लोगों को मराठा समाज के लोगों ने संरक्षण दिया। उन्होंने एक कंकड़ भी फेंक के नहीं मारा। ये जो नाम बदलने वाला नेता था, सांगली सातारा वाला, और वो वहाँ का पूना का एक, एक उंगली वाला, इन्होंने बहुत कोशिश की बहुत दंगल भड़काने की, लेकिन पहली बार बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर के लोगों ने महाराष्ट्र बंद किया उसके खिलाफ। और एक दिन का महाराष्ट्र बंद करने के बाद सारे भारत को ये पता चला कि भारत में आज भी जाति भेद कायम है। आज भी जाति भेद करने वाले लोग लोगों में जहर फैलाने का काम कर रहे हैं, लेकिन जो लोग इनोसेंट थे उनको जेलों में ठूसा गया और जिन लोगों ने दंगल एक तरफा तैयार की वो खुलेआम लोगों में घूमते रहे, सरेआम घूमते रहे, भाषण करते रहे, लोगों को उचकाते रहे। हम उनको इतना ही कहना चाहते हैं भीमा कोरेगांव को याद करते हुए कहना चाहते हैं कि तुम सत्ता में आए हो पंद्रह लाख का वादा करके।